हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम धीरज मोहन द्विवेदी एंड स्वागत है आपके फेवरेट चैनल Magnet Brains पर। Magnet Brains एक ऐसा चैनल जहां पर आपको मिलता है बिल्कुल फ्री ऑनलाइन एजुकेशन और वो भी एक क्वालिटी एजुकेशन। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि Magnet Brains पर किंडरगार्टन से लेके class 12 तक के सारे books and e books available हैं। तो उसको लेने के लिए क्या करना है, आपको सिंपल डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर आपको एक फॉर्म मिलेगा, उस फॉर्म को आप फिलअप करें, फिर जो हमारी टीम है वो आपसे कॉन्टैक्ट करेंगी। ये जो बुक्स अवेलेबल हैं ये आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा because ये डिफरेंट सेगमेंट्स में कैटेगराइज्ड हैं। लाइक आपका सैंपल पेपर बुक्स हो गए, आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बुक्स हो गए, ऐसे डिफरेंट सेगमेंट्स में आपको ये बुक्स मिलेंगे, है ना। तो बहुत ज्यादा आपके लिए फायदेमंद रहेगा ये, ठीक है। चलें तो आज की वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, तो आज की वीडियो में हम आपके class 12 physics का जो चैप्टर है, chapter number 9, that is ray optics and optical instrument का एक छोटा सा टॉपिक बट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, that is rainbow formation, है ना। सबने देखा होगा rainbow, ठीक है, और आपको यह मालूम होगा कि rainbow कब अपन को दिखता है, ठीक है। तो यहां पर देखो rainbow को लेकर मैंने कुछ बात लिखी है। तो हम कहते हैं कि rainbow is a spectrum of sunlight in nature, ठीक है। It occurs in the form of concentric coloured circular arc in the sky, ठीक है, when the sun shines on rain drops during और आफ्टर अ शावर। देखो बेसिकली क्या है, rainbow जो है ना, ये बेसिकली एक आपका नेचुरल एग्जाम्पल है डिस्पर्शन ऑफ लाइट का, है ना, डिस्पर्शन ऑफ सनलाइट का, ठीक है, by the water drops in a atmosphere. मतलब एटमॉस्फेयर में आप जानते हैं कि जब बारिश हो रही है या जस्ट बारिश होने के बाद एटमॉस्फेयर में वाटर ड्रॉपलेट्स प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। तो वो जो वाटर ड्रॉपलेट्स हैं वो एक टाइनी प्रिज्म की तरह बिहेव करते हैं। तो जब उस टाइनी प्रिज्म पर, मतलब उस ड्रॉपलेट पर सन की लाइट पड़ती है, ठीक है, तो वहां पर उस सनलाइट का, सनलाइट मतलब व्हाइट लाइट, ठीक है, तो जब वो व्हाइट लाइट उस वाटर ड्रॉपलेट पे पड़ती है तो उसका डिस्पर्शन होता है, ठीक है, और डिस्पर्शन होने की वजह से हमें सेवन कलर्स दिखते हैं, है ना, जिसे हम कहते हैं स्पेक्ट्रम, ठीक है। अब ये डिस्पर्शन कैसे होता है, कैसे दिखता है, वो अभी अपन बात करेंगे, ठीक है। अब मेरी बात को सुनना, अगर आपको rainbow देखना है तो उसके लिए एक कंडीशन होती है। क्या होती है कंडीशन, देखो ध्यान से। The essential condition for observing a rainbow is that the observer must stand with his back towards the sun. मतलब अगर सन यहां है तो आपका जो बैक है वो इधर होना चाहिए, मतलब rainbow आपको यहां दिखेगा, Is it clear? ठीक है, मतलब मैंने क्या बोला कि अगर सन यहां है तो आपका बैक सन की तरफ होना चाहिए, तो फिर rainbow आपको सामने दिखेगा, है ना। तो ये कंडीशन होती है rainbow को देखने के लिए। ठीक है, अब मेरी बात को सुनना ध्यान से। बेसिकली जब rainbow बनता है ना, वहां पर तीन फिनोमिनास इन्वॉल्व होते हैं। ठीक है, पहला होता है डिस्पर्शन, दूसरा होता है इंटरनल रिफ्लेक्शन और तीसरा होता है रिफ्रैक्शन। तो डिस्पर्शन, इंटरनल रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन, इन तीनों का जो कंबाइंड इफेक्ट है वो होता है rainbow, वो होता है आपका rainbow. ठीक है, तुम देखो यहां पर मैं एक डायग्राम बनाता हूं, ठीक है ना, ध्यान देना आप लोग यहां पर, इधर देखो, ये लेता हूं मैं आपका एक वाटर ड्रॉपलेट, ये लिया मैंने आपका एक वाटर ड्रॉपलेट। ठीक है, अब देखो ध्यान से यहां पर, यहां पर मैं सन की लाइट को फॉल कराऊंगा। एग्जैक्टली सर्कुलर दिख रहा है क्या? थोड़ा सा और कोशिश करता हूं मैं अच्छा बनाने के लिए। ठीक है, नियर टू परफेक्ट है ये। ठीक है, चलो अब देखो, ये मैंने सन की लाइट फॉल कराई, ठीक है, ये मैंने सन की लाइट फॉल कराई मैंने यहां पर। अब देखो जैसे ये सनलाइट, ये सनलाइट है, है ना, ये व्हाइट लाइट है, ठीक है, मैंने ब्लैक से बनाया है, है ना, लेकिन ये आपका व्हाइट लाइट है। ठीक है, अब देखो जैसे यहां पर अंदर इस सरफेस पे आएगा ये डिस्पर्स होगा। ठीक है, तो अगर आप देखो तो यहां पर मैं रेड कलर से बनाता हूं तो रेड कलर थोड़ा सा लीस्ट बेंड होगा, ठीक है कि नहीं है। थोड़ा सा इसको मैं और परफेक्ट बनाने की कोशिश करता हूं मैं, ये देखो एक सेकंड, ये लिया मैंने आपका व्हाइट लाइट, ठीक है, मतलब सनलाइट, सनलाइट, ठीक है। चलो अब देखो क्या हुआ, यहां पर डिस्पर्स हुआ जिसमें आपका रेड कलर की बेंडिंग सबसे कम होती है और जो वॉयलेट कलर है उसकी बेंडिंग सबसे ज्यादा होती है। ठीक है, वॉयलेट कलर की बेंडिंग सबसे ज्यादा होती है। ठीक है ना, अब देखो ये जो आपका इनर सरफेस है, इस इनर सरफेस पे क्या होता है, इसका रिफ्लेक्शन होता है। मतलब इनर सरफेस पे जब लाइट गिरती है तो आपका जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो क्रिटिकल एंगल से ज्यादा होता है, तो यहां पर इंस्टेड ऑफ बाहर निकलने के रिफ्लेक्शन हो जाता है। ठीक, तो अब देखो यहां पर ध्यान से, यहां देखो ये ऐसे रिफ्लेक्ट हुआ ठीक। अब देखो यहां पर ये रिफ्लेक्ट हुआ, अब यहां पर जब आएगा तो denser to rarer, bending away from the normal, ऐसे बेंड हो जाएगा आपका, ठीक है, थोड़ा सा बेंड होगा ये दिस, ठीक है। सिमिलरली ये जो आपका है, ये वाला जो आपका है ब्लू वाला, मतलब सॉरी वॉलेट वाला, ये भी इंटरनली रिफ्लेक्ट होगा, ठीक है, और ये भी आपका बेंड होगा अवे फ्रॉम दी नॉर्मल। तो यहां पर देखो ऐसे बेंड हो जाएगा ये, ठीक। तो यहां पर हमें क्या दिखता है? rainbow. मतलब मैं ये कह रहा हूं आपसे कि जब वाटर ड्रॉपलेट्स एटमॉस्फेयर में होते हैं, ठीक है, तो वो वाटर ड्रॉपलेट जो है वो एक प्रिज्म की तरह बिहेव करते हैं, और जब उनके ऊपर सन की लाइट पड़ती है, ठीक है, तो वहां पर पहले क्या होता है? डिस्पर्शन, मतलब सेवन कलर्स में टूटते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, वहां पर अंदर वाले सरफेस में उसका रिफ्लेक्शन होता है, और फिर सेम साइड में निकलते हैं वो रिफ्रैक्ट होकर के। मतलब पहले डिस्पर्शन, फिर इंटरनल रिफ्लेक्शन और फिर रिफ्रैक्शन, ठीक है। तो इन तीन, इन तीन फिनोमिना की वजह से हमें rainbow दिखता है, है ना। तो ये मैंने सिर्फ बनाया है आपका एक्सट्रीम कलर को यहां पर शो किया है मैंने, आपका रेड और वॉलेट, बाकी के जो पांच कलर्स है वो इनके बीच में ही होते हैं, है कि नहीं, ठीक है। तो ऐसे बनता है आपका rainbow फॉर्म, ठीक है। अब मेरी बात को सुनना, ये जो rainbow है ना, ये दो टाइप के होते हैं, ठीक है। एक होता है प्राइमरी rainbow और एक होता है सेकेंडरी rainbow, ठीक है। उसको लेके हम डिस्कशन करते हैं, वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि क्या होता है प्राइमरी rainbow और क्या होता है सेकेंडरी rainbow. तो पहले एक काम करें, इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें, फिर बात करते हैं व्हाट इज प्राइमरी rainbow. चलो अब देखो यहां पर ध्यान से, मैंने लिखा है यहां पर there are two kinds of rainbows. पहला है आपका प्राइमरी rainbow, ठीक है। अब मेरी बात को सुनना, बेसिकली यहां पर दो rainbow होते हैं, एक प्राइमरी और एक सेकेंडरी। तो जो इनर rainbow होता है, है ना, देखो एक अंदर की तरफ बनता है आपका rainbow और एक बाहर की तरफ। तो जो इनर rainbow होता है ना, उसे कहते हैं प्राइमरी rainbow, ठीक है। तो हम कहते हैं ऐसा हम लोग, it is the inner rainbow, It is the inner rainbow out of the two bows, out of the two bows. Two bows मतलब रेनबोज, ठीक है कि नहीं? ओके, यहां पर प्राइमरी rainbow जो बनता है, ठीक है, उसमें जो ऑर्डर होता है कलर का वो होता है सबसे ऊपर रेड और नीचे वॉलेट, ठीक है, मतलब रेड ऊपर और सबसे नीचे वॉलेट, और उनके बीच में हो गए वो पांच कलर्स। तो आपका वॉलेट, फिर indigo, blue, green, yellow, orange, red, ठीक है। तो आपका यहां पर ऊपर रेड रहेगा, वॉलेट नीचे रहेगा, है ना। तो ये होता है आपका प्राइमरी rainbow. मैं इसका डायग्राम आपको शो करता हूं, ठीक है, ध्यान देना प्राइमरी rainbow का। ये देखो, ये मैंने यहां पर बना के रखा है प्राइमरी rainbow, ठीक है। अब ध्यान से इसके डायग्राम को समझना, ठीक है। देखो ध्यान से, यहां पर मैंने दो ड्रॉपलेट लिए हैं, ठीक है। अब देखो ध्यान से, यहां पर ये लिया मैंने सनलाइट, ठीक है। अब बिल्कुल मैंने सनलाइट का डायरेक्शन ये लिया है। यहां पर मैंने बेंडिंग कराई है किसकी, देखो यहां पर डिस्पर्स हुआ ये। अब तुम बोलोगे सर डिस्पर्स हुआ है तो बाकी के पांच, बाकी के छह कलर का है, तो मेरी बात को सुनना, यहां पर मैंने सिर्फ रेड को शो किया है क्योंकि इस वाले ड्रॉप से जो लाइट पहुंचेगी ऑब्जर्वर तक वो सिर्फ रेड वाली पहुंच रही है। ऐसा नहीं है कि इसमें बाकी के छह कलर नहीं है, बाकी के छह कलर हैं, लेकिन ये ऑब्जर्वर से, ठीक है, ऊपर की तरफ है, है कि नहीं? देखो यहां पर ध्यान से सुनो, आप ये बताओ, यहां से जब सनलाइट यहां पर फॉल हुआ तो ये सबसे कम बेंडिंग किसकी होगी? रेड की। और सबसे ज्यादा बेंडिंग किसकी होगी? वॉलेट की। अगर मैं आपको यहां पर वॉलेट शो भी करूं तो ये देखो, ये आपका है violet colour, this is violet colour, ठीक है। अब लेकिन क्या हुआ, इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से ये ऐसे आया और फिर ये ऐसे चला गया, ठीक। मतलब ऐसा नहीं है कि यहां पर बाकी के छह कलर नहीं थे, थे, लेकिन वो ऑब्जर्वर के आई तक नहीं पहुंच पाया, ठीक है, वो उसके ऊपर चले गए। मतलब इस ड्रॉपलेट से सिर्फ जो रेड कलर वाला है लाइट, वो ऑब्जर्वर के आई तक पहुंचा है, है कि नहीं? तो मैंने वो शो नहीं किया, ठीक है। अब ध्यान देना आप लोग, तो मैं इसको हटा रहा हूं, ठीक है, अब देखो तो यहां पर इस, इस वाले ड्रॉप से कौन सा कलर मिल रहा है अपन को? रेड मिल रहा है। तो रेड कलर ऑब्जर्वर के आई तक आ रही है। कितने एंगल पे आ रही है? 43 डिग्री पे। ये एंगल आपको याद होना चाहिए, ठीक। अब देखो ये जो आपका सबसे नीचे वाला जो आपका वाटर ड्रॉपलेट है, यहां पर देखो, यहां पर सबसे ज्यादा बेंडिंग किसकी होगी? वॉलेट की। फिर यहां पर ये वॉलेट, ये वॉलेट कलर आ रही है। अब ऐसा नहीं है कि यहां पर आपका रेड कलर नहीं होगा, बाकी के पांच कलर नहीं होंगे, होंगे। जरा देखो मैं यहां पर शो करता हूं रेड कलर भी, तो रेड कलर की बेंडिंग सबसे कम होगी ना, ठीक। तो अब देखो यहां पर ये ऐसे आएगी, तो अब यहां पर बेंडिंग ऐसे होगी, तो ये जो आपका रेड कलर है ये ऑब्जर्वर से नीचे जा रही है, मतलब यहां पर जो रेड कलर है वो ऑब्जर्वर तक नहीं पहुंच पाएगी, तो सिर्फ कौन सी पहुंच रही है? वॉलेट पहुंच रही है। Is it clear? ठीक है, इसका मतलब मेरी बात को सुनना ध्यान से, ये जो सबसे ऊपर वाला ड्रॉपलेट है वहां से रेड कलर आ रही है, और जो सबसे नीचे है वहां से सिर्फ वॉलेट कलर आ रही है ऑब्जर्वर के आई तक, और बाकी के जो आपके पांच कलर्स हैं वो उनके बीच के ड्रॉपलेट से आ रही है, बीच के ड्रॉपलेट से। भाई इनके बीच में भी तो ड्रॉपलेट्स होंगी, ठीक है। तो जरा दिमाग लगाओ कि सबसे टॉप वाले में, ठीक है, जो सबसे लीस्ट बेंडिंग है वो वाला कलर दिख रहा है, और सबसे बॉटम पे जो ड्रॉपलेट है वहां से जो मैक्सिमम बेंडिंग वाला है वो दिख रहा है, ठीक है। तो इसके जस्ट ऊपर वाला, ठीक है, इसके जस्ट ऊपर जो ड्रॉपलेट होगा वहां से कौन सा कलर होगा आपको विजिबल? इससे थोड़ा सा कम बेंडिंग, दैट इज इंडिगो। उसके ऊपर के लिए थोड़ा और कम बेंडिंग, देखो यहां पर देखो ध्यान से, सबसे नीचे रहेगा तो ज्यादा बेंडिंग वाला ऑब्जर्व होगा ना कलर आपको, और जो सबसे ऊपर रहेगा उसमें कम बेंडिंग वाला कलर ऑब्जर्व होगा आपको, ठीक है। तो यहां पर क्या होता है, इनके जो बीच में ड्रॉपलेट्स होंगे वहां से आपको बाकी के पांच कलर मिलेंगे। तो सबसे टॉप पर कौन मिलता है? रेड, और यहां पर आपको क्या मिला? वॉलेट। तो अब देखो यहां से रेड कलर ऑब्जर्वर की आई तक आ रही है, तो ऑब्जर्वर को क्या दिखेगा यहां पर? रेड, ठीक। अब देखो यहां पर वॉलेट कलर आ रही है, तो क्या दिखेगा उसको? इसके अलोंग वॉलेट, हाँ है ना, आ रही है बात समझ में आपको? यहां पर इसको ऐसे करते हैं हम लोग, सही रहेगा। ये देखो ये वॉलेट, ठीक। तो यहां पर वो जो ऑब्जर्वर है उसको ये आपको rainbow दिख जाएगा, जिसमें सबसे ऊपर क्या दिखेगा? रेड, और सबसे नीचे क्या रहेगा? वॉलेट। हाँ है ना, ठीक है। तो ऐसा है कि जो rainbow दिखता है हमें वो किसी एक ड्रॉपलेट से सातों कलर नहीं दिखते, ठीक है। तो किसी एक ड्रॉपलेट से अपन को रेड दिख रहा है, फिर जैसे जैसे नीचे लोअर ऑल्टीट्यूड पे ड्रॉपलेट आएगा तो सबसे बॉटम वाले से क्या दिख रहा है? वॉलेट, ठीक है। और उनके बीच में जो आपके ड्रॉपलेट्स हैं वहां से बाकी के पांच कलर्स दिख रहे हैं अपन को, ठीक है। तब जाकर के अपन को rainbow यहां पर ऑब्जर्व हो रहा है। Is it clear? ठीक है, थोड़ा सा ये प्रैक्टिकल फिनोमिना है, है ना, तो थोड़ा सा आपको इमेजिन करना पड़ेगा तब आपको ये चीज समझ में आएगी, ठीक है। अब देखो जो याद रखने वाली बात है वो क्या है। प्राइमरी rainbow में जो आपका रेड कलर ऑब्जर्वर के आई पर पहुंचती है वो 43 डिग्री पे होती है होराइजन से, और जो आपका वॉलेट कलर है वो कितने डिग्री एंगल पे पहुंचती है? 41 डिग्री पे। तो ये वैल्यू आपको याद होना चाहिए कि प्राइमरी rainbow जो है वो 41 से 43 डिग्री के बीच में ही फॉर्मेशन होता है, ठीक है। और एक और बात, प्राइमरी rainbow में आपका सिर्फ एक इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है, सिर्फ एक, है ना। अभी बात करेंगे सेकेंडरी में तो वहां पर दो बार होता है रिफ्लेक्शन, लेकिन प्राइमरी में सिर्फ एक इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है। Is it clear? तो मैं यहां पर लिखता हूं कि it involve, it involve one internal reflection, one internal reflection, है कि नहीं? और क्योंकि प्राइमरी rainbow में आपका सिर्फ एक ही बार रिफ्लेक्शन होता है तो जो प्राइमरी rainbow अपन को दिखता है वो ज्यादा ब्राइटर दिखता है एज कंपेयर टू सेकेंडरी। अभी सेकेंडरी की बात कर रहे हैं अपन, ठीक है, वहां पर दो बार होता है रिफ्लेक्शन, तो दो बार रिफ्लेक्शन होने की वजह से वो थोड़ा सा फेंटर होता है। कौन? सेकेंडरी rainbow, ठीक है। लेकिन प्राइमरी rainbow क्या होता है आपका? ब्राइटर होता है, ठीक है। तो ऐसा बोलूंगा मैं, primary rainbow, primary rainbow is brighter among the two bows, among the two bows, ठीक, क्लियर है? तो ये आपका डायग्राम है प्राइमरी rainbow के लिए, है ना। तो अब इसका जरा आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है। फिर बात करते हैं सेकेंडरी rainbow को लेके।
चले अब देखते हैं अपन सेकेंडरी rainbow, ठीक है, ध्यान देना आप लोग। सेकेंडरी rainbow का मैंने डायग्राम बनाया हुआ है, ये देखो, ये है आपका सेकेंडरी rainbow. अब यहां पर ध्यान से देखना, इधर देखो, यहां पर आपको क्या दिख रहा है कि सेकेंडरी rainbow में आपका ऑर्डर रिवर्स हो गया प्राइमरी के मुकाबले। प्राइमरी में ऊपर क्या था, रेड, और नीचे क्या था आपका, वॉलेट, लेकिन यहां पर उल्टा हो गया, यहां पर ऊपर वॉलेट और नीचे रेड। और सेकेंडरी rainbow जो है ना वो आउटर rainbow होता है। प्राइमरी क्या बोला था मैंने, इट इज इनर rainbow, लेकिन आपका सेकेंडरी क्या रहेगा, आपका आउटर rainbow, ये बाहर की तरफ बनते हैं, है कि नहीं, अंदर रहता है प्राइमरी, ठीक है, तो आउटर एज पे बनता है आपका सेकेंडरी rainbow. अब देखो ध्यान से, यहां पर, यहां पर देखें ये सनलाइट है। अब देखो पहले यहां पर ये क्या हुआ, डिस्पर्स हुआ, मैंने सिर्फ वॉलेट कलर शो किया है मैंने यहां पर, ऐसा नहीं है कि बाकी के पांच, बाकी के छह कलर नहीं होंगे, होंगे। सबसे कम बेंडिंग किसकी होगी, रेड की होगी, फिर सबसे ज्यादा बेंडिंग किसकी होगी आपकी, वॉलेट की। तो ये देखो मैंने अभी सिर्फ वॉलेट शो किया है क्योंकि इस वाले ड्रॉपलेट से सिर्फ वॉलेट कलर ऑब्जर्वर के आई तक पहुंचा है, बाकी के जो छह कलर है वो ऑब्जर्वर के आई तक नहीं पहुंचा। क्लियर, ठीक है। अब देखो ये आपका डिस्पर्स हुआ, फिर एक बार रिफ्लेक्शन, फिर दूसरे बार रिफ्लेक्शन, फिर यहां पर रिफ्रैक्शन, और ये ऑब्जर्वर के आई तक पहुंच गया। ठीक, नाउ अब जो ये वाला ड्रॉपलेट है, यहां से क्या हुआ, जो सबसे लीस्ट बेंडिंग कलर है दैट इज रेड, देखो वो बेंड हुआ आपका, फिर यहां पर एक और बार रिफ्लेक्शन, फिर यहां पर रिफ्रैक्शन। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि दो बार रिफ्लेक्शन हो रहा है, है कि नहीं? तो दो बार रिफ्लेक्शन होने की वजह से मिल रहा है ये आपका सेकेंडरी rainbow. तो यहां पर इंटेंसिटी ऑफ जो लाइट है वो थोड़ा सा कम हो जाता है क्योंकि दो बार रिफ्लेक्शन हुआ है, तो हर रिफ्लेक्शन में इंटेंसिटी कम होती है, है कि नहीं? ठीक है। तो यहां पर देखो ऑब्जर्वर के आई पर जो वॉलेट कलर पहुंचा है वो 53 डिग्री एंगल पे पहुंचता है, और जो आपका रेड कलर है वो 51 डिग्री पे पहुंचते हैं। ठीक है, तो यहां पर देखो इसके अलोंग वॉलेट, इसके अलोंग रेड, और बीच में आपके पांच कलर्स, मतलब इनके बीच में जो ड्रॉपलेट्स होंगे, ठीक है, जस्ट इसके ऊपर जो ड्रॉपलेट होगा, है कि नहीं, वहां पर क्या होगा, ऑरेंज, इसके नीचे जो होगा वहां से क्या होगा, इंडिगो, ठीक है, ब्लू, ग्रीन, येलो, ठीक है, ऑरेंज, और फिर ये रेड। तो ऐसे आपको सात कलर मिल जाते हैं। तो ये होता है आपका secondary rainbow. Is it clear? ठीक है, चलो, तो ये तो हो गया आपका सेकेंडरी rainbow. इसमें मैं बस लिख देता हूं मैं, it involve It involve two reflection, therefore it is fainter, it is fainter than primary rainbow, primary rainbow. ठीक है, चलो अब मेरी बात को सुनना ध्यान से। अब मैं कंक्लूड कर रहा हूं चीजों को, ठीक है, ध्यान देना। देखो भाई, आपके अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो आपको पता होना चाहिए कि प्राइमरी rainbow और सेकेंडरी rainbow में कलर का ऑर्डर क्या होता है, पहली बात, ठीक है। दूसरी बात, तो ऑर्डर क्या होता है, प्राइमरी में होता है ऊपर रेड और नीचे वॉलेट, ठीक है, और आपके सेकेंडरी में क्या होता है, ऊपर वॉलेट और नीचे रेड, ऑर्डर रिवर्स होते हैं, ठीक है। तो कलर का ऑर्डर आपको प्राइमरी और सेकेंडरी में पता होना चाहिए। दूसरी बात कि प्राइमरी में कितने रिफ्लेक्शन होते हैं और सेकेंडरी में कितने रिफ्लेक्शन होते हैं। तो हमने क्या देखा कि प्राइमरी में सिर्फ एक होता है इंटरनल रिफ्लेक्शन और सेकेंडरी में दो होते हैं इंटरनल रिफ्लेक्शन, ठीक है। तीसरी बात कि प्राइमरी rainbow में और सेकेंडरी rainbow में जो आपका एक्सट्रीम कलर जो आंखों तक पहुंचती है वो कितने एंगल पे पहुंचती है वो भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है, मतलब वो भी याद होना चाहिए। तो प्राइमरी की बात करें तो वहां पर जो एक्सट्रीम कलर है वो कितने कल, कितने एंगल पे पहुंचती है, 41 से 43 डिग्री में, है ना। मतलब 41 पे आपका वॉलेट और 43 पे कौन, आपका रेड। वहीं सेकेंडरी में 51 से 53 डिग्री, तो 51 पे कौन है, रेड, है ना, और 53 पे कौन है, वॉलेट। तो ये एंगल्स का रेंज आपको याद होना चाहिए। Is it clear? ठीक है। और एक और लास्ट में कि ये जो आपका rainbow दिखता है ये किस फिनोमिना का इफेक्ट है, तो ये तीन फिनोमिना का इफेक्ट होता है। पहला डिस्पर्शन, दूसरा इंटरनल रिफ्लेक्शन और तीसरा रिफ्रैक्शन, है ना। इन तीन फिनोमिना से आपका बनता है rainbow. Is it clear? ठीक है, चलो तो ये था आपका सिंपल आपका rainbow फॉर्मेशन। तो पहले आप लोग एक काम करें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें। चलें, तो यहां पर अपना ये जो टॉपिक है rainbow, ये ओवर होता है। तो छोटा टॉपिक था, है कि नहीं, बहुत छोटे छोटे पॉइंट डिस्कस किए हमने, काम खत्म, ठीक है। अब जो अपना नेक्स्ट टॉपिक रहेगा वहां पर मैं शुरू करने वाला हूं आपका Optical Instruments.
ठीक है, वहां पर हम देखना शुरू करेंगे कि what is simple microscope, what is compound microscope, what is telescope, ये सारी चीजें हम लोग देखने वाले हैं। ठीक है, तो बस ऐसी वीडियो को देखने के लिए क्या करना है आपको, सिंपल Magnet Brains डॉट कॉम पे जाएं या फिर जो Magnet Brains का यूट्यूब चैनल है वहां पर आप जाएं। वहां पर आपको ऐसे बहुत सारे कोर्स मिलेंगे जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपने एक दो टॉपिक पढ़ लिया तो उसके बाद कोई कूपन लगाना पड़ रहा हो, पेमेंट करना पड़ रहा हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ठीक है, तो यहां पर सारा कंटेंट बिल्कुल क्वालिटी कंटेंट आपके लिए बिल्कुल फ्री अवेलेबल है, है ना। तो बस अंत में यही कहूंगा, अगर आप, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो आप इसको लाइक जरूर करें, और अगर आप चैनल में नए हो तो आप इसको जल्दी सब्सक्राइब करें ताकि कोई भी अपकमिंग वीडियो हो वो आपसे बिल्कुल मिस ना हो, और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी करें ताकि उनको भी इसका फायदा मिल पाए। Thank you.